नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका Dhangar Chemistry Lectures में। आज हम डिस्कस करेंगे श्रोडिंजर तरंग समीकरण, जो कि बीएससी का टॉपिक है, बीएससी फर्स्ट ईयर का टॉपिक है। और ये वाला टॉपिक काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन भी है, कॉम्प्लिकेटेड भी है, और ये वाला टॉपिक आईआईटी नीट वाले स्टूडेंट के लिए भी रिक्वायर्ड रहती है, इससे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आप जो है आईआईटी नीट के स्टूडेंट हो या बीएससी के स्टूडेंट हो, इस टॉपिक को आप ध्यान से पढ़िएगा, सारे कॉन्सेप्ट आपके क्लियर हो जाएंगे। तो बात करिए श्रोडिंजर तरंग समीकरण। तो किसी गतिमान कण या इलेक्ट्रॉन, कोई भी मूविंग पार्टिकल या इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा जो होती है, दो ऊर्जाओं का योग होती है। दो ऊर्जाएं कौन सी? गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होती है। किसी गतिमान कण या इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होती है। गतिज ऊर्जा को अपन किससे रिप्रेजेंट करते हैं? के ई से। के ई मतलब काइनेटिक एनर्जी, अंग्रेजी में कहते हैं इसको। प्लस स्थितिज ऊर्जा को क्या कहते हैं? पी ई। पी ई बोले तो potential energy. E equal K E plus P E लिख दिया आप ने, ठीक है। तो जो काइनेटिक एनर्जी जो होती है, गतिज ऊर्जा जो होती है, उसको रिप्रेजेंट करते हैं अपन एक बटा दो M V square plus V. साथ के साथ में आप पेन चलाते जाना। इक्वेशन नंबर एक, ये हो गई इक्वेशन नंबर एक। एनर्जी ई इक्वल एक बटा दो M V square plus V. ये क्या है? गतिज ऊर्जा। तो गतिज ऊर्जा को निम्न प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं अपन। गतिज ऊर्जा को इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। गतिज ऊर्जा को इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। ये लिखा है एक बटा दो एम we square, एक बटा दो M V square, M M का गुणा दोनों तरफ कर ले तो क्या हो जाएगा, एक बटा दो एम बटे एम और ये डॉट एम we square, ऐसे कैसे ही। या इसको आप ऐसे लिख सकते हो एक बटा दो एम और एम मतलब क्या हो जाएगा, एम वी का होल स्क्वायर बटे क्या हो गया, लिख दिया आपने एम लिख दिया। समझ में आया? अब आपने जो है डी ब्रॉगली समीकरण पढ़ी होगी, तो डी ब्रॉगली समीकरण से डी ब्रॉगली समीकरण से डी ब्रॉगली समीकरण से डी ब्रॉगली समीकरण से डी ब्रॉगली समीकरण क्या है, आपने पढ़ी होगी, लेमड़ा बराबर एच अपान एम वी, या ऐसे एम वी बराबर एच अपान लेमड़ा लिख सकते हो ना डी ब्रॉगली इक्वेशन से। लेमड़ा बराबर एच अपान एम वी या एम वी बराबर एच अपान लेमड़ा। तो यहाँ पर क्या आ रहा है आपके एम वी, एम वी का होल स्क्वायर, तो इसका होल स्क्वायर लगा दे और इसको इसकी जगह लिख सकते हैं। तो अपन क्या लिख सकते हैं भैया, इसको ऐसे कैसे ही एक बटा दो M V square, समझ में आ रहा है, एक बटा दो एम we square बराबर एक बटा दो, ठीक है। इसको लिख रहे हैं अपन, इसकी जगह एच अपान लेमड़ा का होल स्क्वायर बटे क्या लिख दिया एम, इसको ऐसे लिख सकते हैं अपन। समझ में आ गया यहाँ तक? या इसको आप ऐसे लिखो एक बटा दो एम we square बराबर एक बटा दो क्या लिखेंगे अपन, एच स्क्वायर बटे लेमड़ा नीचे टू लेमड़ा स्क्वायर एम। समझ में आ गया यहाँ तक? इसको मान लिया अपनों ने equation number two, equation number two. समीकरण दो से एक बटा दो एम we square का मान समीकरण एक में रखने पर, चलो रख दो, समीकरण दो से एक बटा दो एम we square का मान समीकरण एक में रखने पर, चलो सेम टू सेम वैल्यू रखना आपने, वो कुछ नहीं करना है। तो लिख दें ई बराबर क्या लिखूं भैया मैं, ई बराबर एक बटा दो एम we square की जगह क्या लिखना, ये लिखना, तो ई बराबर एक बटा टू लेमड़ा स्क्वायर एम और यहाँ पर क्या लिख दूं, एच का स्क्वायर, ठीक है, प्लस क्या लिख दे वी, ये लिख दिया। या इसको लिख सकते हैं h square upon two lambda square m, one से मल्टीपल हो रहा एच स्क्वायर। अब आगे बात करते हैं, इसको ऐसे भी लिख सकते हो, ये जो लिखा आप ने ई बराबर एक बटा दो m v square h square बटे टू लेमड़ा स्क्वायर एम को ऐसे भी लिख सकते हो। अगर अपन v को जो है इधर लेके चले जाएं और कुछ नहीं करना है तो लिख देते हैं इसको एच स्क्वायर बटे टू लेमड़ा स्क्वायर एम बराबर, ये उधर लेके चले गए तो ये लिख दिया अपनों ने ई माइनस we. यहाँ तक समझ में आ गया होगा आपके। इसको इक्वेशन नंबर आप में लिख लो तीन जल्दी से। इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, लेमड़ा स्क्वायर इधर लेके चले गए, ठीक है, लेमड़ा स्क्वायर इधर लेके चले गए तो क्या लिख सकते हो, एच स्क्वायर बटे टू एम, टू एम तो है ही है, और ई माइनस we इधर लिख दिया बराबर लेमड़ा का स्क्वायर, ये लेमड़ा स्क्वायर, इसको लिख दो इक्वेशन नंबर चार। आया समझ में यहां तक? अब बात करते हैं ये लेमड़ा स्क्वायर की वैल्यू क्या है, ये आई लेमड़ा स्क्वायर बराबर क्या आया, ये आया अपने पास में। कोई सूक्ष्म कण तरंग गति से घूमता है, इसके लिए एक्स अक्ष पर तरंग गति समीकरण निम्न प्रकार लिख सकते हैं। तो इसके लिए अपन ये लिख सकते हैं डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus four pi square psi बटे लेमड़ा स्क्वायर बराबर जीरो। इसको मान लो इक्वेशन नंबर पाँच। बस ये इक्वेशन आपको याद रखना, ये वाली इक्वेशन आपको याद रखना कि डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus four pi square psi lambda square बराबर जीरो। आपके पास लेमड़ा स्क्वायर कहाँ पे रहा, ये रहा, ठीक है। तो समीकरण चार से लेमड़ा स्क्वायर का मान समीकरण पाँच में रखने पर रख लो। समीकरण चार से लेमड़ा स्क्वायर का मान समीकरण पाँच में रखने पर ये वाली वैल्यू यहाँ रखना है। चलो रख दो, लिखूं मैं डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus four pi square psi बटे लेमड़ा स्क्वायर की जगह ये पूरा पूरा छाप दूं, एच स्क्वायर बटे two m E minus V, फिर क्या लिखूं मैं, बराबर जीरो, ये लिख दिया। या इसको आप ऐसे भी लिख सकते हो, इस वाले पार्ट को पूरा ऊपर लिख सकते हैं अपन, तो ये लिख दिया डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus four pi square, ठीक है, four pi square two m, four pi square और टू एम और ई माइनस we, और फिर ये वाला लिख दिया साई बटे लिख दिया मैंने एच का स्क्वायर बराबर जीरो, ठीक है। अब इसको आगे ऐसे भी लिख सकते हैं अपन, या करके, है ना, ऐसे भी लिख सकते हैं। इसको मल्टीपल कर दे इससे, तो डेल स्क्वायर साई, ध्यान से देखना, डेल स्क्वायर साई बटे डेल एक्स स्क्वायर प्लस चार दूनी आठ, तो आठ पाई स्क्वायर एम बटे h square E minus V psi बराबर जीरो। ये इक्वेशन नंबर मान लो इसको सिक्स, इक्वेशन नंबर सिक्स। तो इक्वेशन नंबर जो सिक्स मिली है अपने को, ये उस कंडीशन में ली जब पार्टिकल एक विमीय तंत्र में गति कर रहा हो, है ना, एक ही डायरेक्शन में गति कर रहा हो, तब के लिए। तो समीकरण छः, तो ये समीकरण छः जो है, समीकरण छः उस कण के लिए तरंग समीकरण है जो एक विमीय तंत्र में गति कर रहा है। समीकरण छः उस कण के लिए तरंग समीकरण है जो एक विमीय तंत्र में गति कर रहा है, अर्थात एक दिशा मान लो एक्स में गति कर रही है तरंग। इलेक्ट्रॉन जिसकी गति तीनों एक्सिस में है, इलेक्ट्रॉन जिसकी गति तीनों एक्सिस में, तीनों एक्सिस मतलब एक्स वाई जेड एक्सिस में है, उसके लिए तरंग समीकरण कैसे होगी, तो उसके लिए तरंग समीकरण अपन इसी हिसाब से लिखेंगे। ये एक ही अक्ष में गति हो रही है, उस कंडीशन में अपने लिखा डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus eight pi square m h square E minus v को कोष्टक में फिर साई लिख के इक्वल जीरो। अब एक्स में है और वाई और जेड के लिखना लिए लिखना है तो इसी टाइप से आगे लिख देते हैं। ये लिखा अपनों ने डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus del square psi बटे del y square plus del square psi बटे डेल जेड स्क्वायर। सिर्फ ये चीज जोड़ना पड़ी, बाकी ऐसे कैसे आपको नकल करना है। आगे क्या लिखें, ऐसे कैसे लिख दें plus eight pi square m, eight pi square m वो का वही ई माइनस we Sai बटे क्या लिख रहा हूं एच स्क्वायर और बराबर क्या लिखा मैंने जीरो, सेम टू सेम ऐसे कैसे। अब इसमें क्या कॉमन ले सकते हैं, इसमें साई कॉमन ले लें तो ये साई अपनों ने कॉमन ले लिया, इसको मान लें अपन इक्वेशन नंबर सात, ठीक है। साई कॉमन ले लेंगे तो ये आ जाएगा del square psi del square बटे del x square plus del square बटे del y square plus del square बटे डेल जेड स्क्वायर और कॉमन ले लिया भैया अपनों ने psi plus eight pi square m E minus v psi बराबर जीरो बटे क्या लिख दिया एच स्क्वायर, ठीक है। इस वाली इक्वेशन को अपन ऐसे भी लिख सकते हैं, उल्टा ऐसे डेल स्क्वायर लगा क्योंकि इस पूरे के साथ की जगह ये लिख सकते हैं psi plus eight pi square m E minus v psi बटे एच स्क्वायर बराबर जीरो। यहाँ पर जो समीकरण सात जो है, समीकरण सात श्रोडिंजर तरंग समीकरण है, श्रोडिंजर तरंग समीकरण है। आपको एक बार और पूरी इक्वेशन समझा देते हैं श्रोडिंजर तरंग समीकरण। चलो शुरुआत करते हैं। श्रोडिंजर तरंग समीकरण किसी गतिमान कण या इलेक्ट्रॉन की कुल ऊर्जा गतिज ऊर्जा और स्थितिज ऊर्जा का योग होती है। गतिज ऊर्जा को के ई से रिप्रेजेंट करते हैं और स्थितिज ऊर्जा को पी से। तो E equal क्या लिखा, K E plus P. K E के लिए क्या लिखते हैं अपन एक बटा दो एम we square और पी के लिए क्या लिखते हैं वी. गतिज ऊर्जा को, है ना, गतिज ऊर्जा को, यहां पर गतिज ऊर्जा है तो गतिज ऊर्जा को इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं। गतिज ऊर्जा को इस प्रकार प्रदर्शित कर सकते हैं, एक बटा दो एम we square बराबर एक बटा दो एम एम, मल्टीपल कर दिया, एम we square बराबर एक बटा दो एम वी का होल स्क्वायर हो गया। डी ब्रागली समीकरण क्या होती है, लेमड़ा बराबर एच अपान एम वी, ये डी ब्रागली समीकरण है। इसको एक ऐसे भी लिख सकते हैं, एम वी बराबर एच अपान लेमड़ा, ठीक है। तो ये एम वी कहाँ पे आ रहा है, यहाँ पर, तो एम वी की जगह क्या लिख दें, एच अपान लेमड़ा, तो ये एच अपान लेमड़ा ही लिखा अपनों ने। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, एक बटा दो एच स्क्वायर एच स्क्वायर बटे लेमड़ा स्क्वायर एम। समीकरण दो से एक बटा दो एम we square का मान समीकरण एक में, तो ये एक बटा दो एम we square का मान ये आ रहा है, ये वैल्यू कहाँ पे रखी है अपनों ने, यहाँ पर। तो ई बराबर एक बटा दो क्या लिखा, H square lambda square M plus V, ये वाला वी। इसको ऐसे भी लिख सकते हो आप, क्या लिख सकते हो, वी को इधर भेज दिया तो ये हो जाएगा ई माइनस we, बाकी ऐसे कैसे उतार रखा है टू लेमड़ा स्क्वायर एम। इसको ऐसे भी लिख सकते हैं, लेमड़ा स्क्वायर उधर लिख दिया, ई माइनस we इधर भेज दिया, तो लेमड़ा स्क्वायर बराबर क्या आ जाएगा, एच स्क्वायर बटे two M E minus V. कोई सूक्ष्म कण, यहाँ पे बस ये इक्वेशन आपको याद रखनी है और कुछ भी याद रखने की जरूरत नहीं है, बाकी सिस्टमेटिक चल रहे हैं। कोई सूक्ष्म कण तरंग गति से घूमता है, इसके लिए एक्स अक्ष पर तरंग समीकरण डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus four pi square psi बटे लेमड़ा स्क्वायर बराबर जीरो, ये याद रख लेना। समीकरण चार से लेमड़ा स्क्वायर का मान समीकरण पाँच में रखने पर, तो समीकरण चार का जो लेमड़ा स्क्वायर का मान कहाँ पे रखा अपन ने, समीकरण पाँच में, तो ये सेम it is यहाँ पे कर दिया। इसको अपन यहाँ लिख सकते हैं, तो डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus four pi square क्या लिखा, two m E minus V, और ये साई यहाँ लिख दिया बटे एच स्क्वायर। इसको आप ऐसे लिख सकते हो, डेल स्क्वायर साई बटे डेल एक्स स्क्वायर प्लस चार दूनी आठ, आठ पाई स्क्वायर एम बटे h square E minus V psi बराबर जीरो। ये इक्वेशन नंबर छः। ये किसके लिए मिली, उस कण के लिए तरंग समीकरण है जो एक विमीय तंत्र में गति कर रहा है। एक विमीय बोलो तो एक ही डायरेक्शन में, जैसे एक्स में एक विमीय तंत्र में गति कर रहा है, अर्थात तरंग एक दिशा एक्स में गति कर रही है। अब मान लो इलेक्ट्रॉन जिसकी गति तीनों एक्सिस एक्स वाई जेड में होती है, उसके लिए तरंग समीकरण कैसे लिखेंगे, उसके लिए तरंग समीकरण निम्न प्रकार होती है। तो ये वाला पार्ट अपनों ने जोड़ दिया, ये वाला, तो डेल स्क्वायर साई बटे del x square plus del square psi बटे del y square plus del square psi बटे डेल जेड स्क्वायर, वो कब लिखा अपनों ने, eight pi square m E minus V psi बटे एच स्क्वायर। इसमें साई कॉमन ले लिया, साई क्या ले लिया, कॉमन ले लिया, इसको ये लिख दिया डेल स्क्वायर बटे del x square plus del square बटे डेल वाई स्क्वायर, यहाँ से भी साई कॉमन ले लिया, डेल स्क्वायर बटे डेल जेड स्क्वायर, बाकी ऐसा कैसे अपनों ने उतार दिया। तो ये ये वाला पार्ट इसके बराबर, और इसको कहते हैं लाप्लासियन संकारक। क्या कहते हैं इसको, डेल को कहा जा क्या कहा जाता है, उल्टे डेल को लाप्लासियन संकारक, इसको कहा जाता है लाप्लासियन संकारक।
ऑपरेटर्स, संकारक या ऑपरेटर, लाप्लासियन संकारक ये कहा जाता है इसको, ठीक है। और ये इक्वेशन अपन इसको लिख लो आठ, इक्वेशन नंबर आठ, समीकरण सात जो है श्रोडिंजर तरंग समीकरण है, इक्वेशन आठ है ये, समीकरण सात श्रोडिंजर तरंग समीकरण है। और ये जो हो गया आपका श्रोडिंजर तरंग समीकरण, बहुत ही ईजी है। अगर आप इसकी दो चार बार प्रैक्टिस करोगे तो आप एग्जाम में इसको अच्छे से करके आ सकते हो। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय और thank you so much for watching.